पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने बीजेपी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने बीजेपी सरकार को किसान विरोधी कहा। क्या कुछ काम आपको दिखाते हैं।
वहां पर किलेबंदी की गई है, सीमेंटेड कीलें गाड़ी गई हैं। ऐसा व्यवहार किसानों के साथ, अन्नदाताओं के साथ किया जा रहा है जैसे वो आतंकवादी हैं, इस देश के देशद्रोही हैं, गद्दार हैं। और भारतीय जनता पार्टी का जो रवैया उनके प्रति है, पिछले 75 दिनों से किसान आंदोलन पर है,
आईटीपी तो नहीं वाले आएगा।
उसके ऊपर आंसू गैस के गोले छोड़े गए, उसके ऊपर पानी की बौछारें की गई,
मुझे आइडिया नहीं है।
बूढ़े किसानों की आंखें फोड़ दी गई। 80 साल, 70 साल, 75 साल के किसान पकड़ पकड़ के जेल में डाले जा रहे हैं, उन पर मुकदमे किए जा रहे हैं। गुरमुख सिंह जी जो एक्स आर्मी मैन है, 80 साल के किसान, उनको उठा के जेल में डाल दिया। इतनी जुर्म, इतनी जाति, इतना अत्याचार करने के बावजूद इस सरकार में रहम नाम की, दया नाम की एक इंच मात्र भी कोई चीज नहीं बची। कल भी सदन के अंदर हम लोगों ने हल्ला किया, आवाज उठाई किसानों की, और आज आम आदमी पार्टी ने अकेले देश के सर्वोच्च सदन में, राज्यसभा में किसानों के मुद्दे को उठाया और हमने ये कहा कि पहले किसानों के मुद्दे पर चर्चा कीजिए और इस बिल को वापस लीजिए, क्योंकि किसानों की यही मांग है। वो इन तीनों काले कानूनों को वापस कराने के लिए पिछले 75 दिनों से बैठे हैं।
और गोरख।